Brought to you by Tecno Camon 30 series.
नमस्कार दोस्तों, हम जानते हैं कि आपकी दिल की धड़कनें तेज़ हैं, उत्सुकता का पारा हाई है और इंतज़ार की हद टूटने वाली है, क्योंकि 4 जून को सुबह 8 बजे ईवीएम मशीनें खुल जाएंगी और उसमें से बाहर आने लगेंगे 2024 लोकसभा चुनाव के आधिकारिक नतीजे। लेकिन उससे पहले एग्जिट पोल के नतीजे हमारे सामने हैं, जो ये गवाही दे रहे हैं, ये मुनादी कर रहे हैं कि लगातार तीसरी बार एनडीए सरकार देश में वापस आने वाली है। तो क्या वाकई ये एग्जिट पोल के नतीजे आधिकारिक नतीजों में तब्दील होंगे? इन नतीजों में बीजेपी और एनडीए के लिए तो जो संदेश हैं ही, लेकिन कांग्रेस और इंडिया गठबंधन के लिए क्या संदेश हैं, वो क्या कहते हैं, ये तमाम बातें समझने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं लेखक, वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक विश्लेषक Rasheed Kidwai साहब। आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहला सवाल आपसे यही है कि जो एग्जिट पोल के नतीजे हैं, अगर हम उनका एक औसत निकालें तो 375, 380 के आसपास एनडीए को दे रहे हैं, 135 से 150 के बीच में इंडिया गठबंधन के पास सीटें आ रही हैं। तो क्या माना जाए कि 4 जून को नतीजे जो आएंगे वो इसी के आसपास होंगे या यही होंगे?
जी देखिए, इतिहास में जब भी हम एग्जिट पोल देखते हैं उसका डायरेक्शन जो है वो उमूमन सही साबित होता है। मतलब जो जो गठबंधन या राजनीतिक दल को बताया जाता है कि वो जीतेगा वो जीतता है, लेकिन नंबर जो संख्या का बात होती है वो उसमें काफ़ी फ़र्क होता है। और और उसी वजह से ये जो चुनाव है बहुत दिलचस्प है, क्योंकि देखिए 2014 में जब चुनाव हुआ और नरेंद्र मोदी जी आए तो उस समय लोगों को उम्मीद बहुत ज़्यादा थी, आशा भरी एक पूरी की पूरी एक नैरेटिव बना था। 2019 में जैसे हमने देखा कि पुलवामा की घटना हुई और उसके बाद बालाकोट, तो एक राष्ट्रवाद का जज्बा देश में बहुत ज़्यादा उभरा। 2024 में हमें ऐसा कोई जज्बा, कोई बड़ा एक जिसे हम कहते हैं नैरेटिव, वो नज़र नहीं आया। अमूमन ऐसा नज़र आ रहा है कि ये कंटिन्यूटी के लिए वोट है। अगर कंटिन्यूटी के लिए वोट है तो वोट और वोट प्रतिशत भी घटा है जैसा आंकड़ों से पता चलता है, तो उसमें अगर संख्या ज़्यादा होती है तो थोड़ा सा वो अलग महसूस होता है। और दूसरी बात एग्जिट पोल में बहुत दिलचस्प ये है कि जहां भाजपा और एनडीए गेन करती हुई नजर आ रही है, बढ़त करती दिखाई दे रही है, कांग्रेस जो है वो उसका ग्राफ जो है वो पहले से, जिसे हम कहते हैं बद से बदतर नहीं हो रहा है, उसका भी इंप्रूवमेंट हो रहा है। अगर कांग्रेस की संख्या बावन से पचहत्तर होती है तो पचास परसेंट कांग्रेस का भी जो सीटों का उछाल होगा। तो ये एक बड़ा इस चुनाव को दिलचस्प बनाता है कि जो सत्ताधारी दल है वो भी गेन कर रहा है और विपक्ष वो भी गेन कर रहा है।
आ, सर, आपने एक आर्टिकल में लिखा आपने कि जो बात आपने अभी कही भी कि कांग्रेस को 60 से 76 के बीच सीटें एक्सिस माई इंडिया का एग्जिट पोल दिखा रहा है और हरियाणा, तेलंगाना, कर्नाटका, हिमाचल, झारखंड ये वो राज्य हैं जहां कांग्रेस गेन कर रही है। तो क्या जिस तरह से कांग्रेस एक डिस्क्रेडिट इस इलेक्शन से पहले एक डिस्क्रेडिट सी पार्टी के तौर पर देखी जा रही थी दो महीने पहले, तो क्या आपको लगता है कि ये कमबैक है कांग्रेस पार्टी का या फिर उनके लिए ये तसल्ली की बात नहीं है अभी?
जी देखिए, कांग्रेस जन चाहेंगे कि इससे वो थोड़ा सा मतलब उन्हें इत्मीनान हो कि हमारा जनता में ऐसा नहीं हुआ कि पहले चौवालीस फिर बावन फिर तीस, चालीस, पैंतीस, सैंतीस, अड़तीस, जो भी संख्या है वो मिल रही है। अगर पचहत्तर सीटें मिल रही हैं तो कांग्रेस एक विपक्ष की भूमिका में आएगी, लेकिन वो बात जो है वो जमती नहीं है क्योंकि उनके जो विपक्ष में जो राजनीतिक दल या गठबंधन है वो जो है वो चार सौ के करीब है या साढ़े तीन सौ से ज़्यादा उसको सीटें मिल रही हैं। दरअसल गठबंधन की राजनीति में कांग्रेस ने अच्छा काम किया, क्योंकि आप देखें तो चाहे उत्तर प्रदेश हो, चाहे बिहार हो, चाहे उत्तर, चाहे दिल्ली हो, सब जगह उन्होंने एक अच्छे तालमेल अलायंस की है। लेकिन जो हमारा ईस्ट कोस्ट है उसको विपक्ष ने बिल्कुल खुला छोड़ दिया। मतलब मैं यहाँ पर आंध्रा की बात कर रहा हूँ और उड़ीसा की बात कर रहा हूँ और बंगाल, यहाँ के ऊपर तो ये क्षेत्रीय दल अगर जो एग्जिट पोल दिखा रहे हैं कि वहाँ क्षेत्रीय दल जो है बिल्कुल एक तरीके से ध्वस्त हो गए हैं। अगर वो ध्वस्त हो गए हैं तो इससे इंडिया गठबंधन को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। और ये बात समझ से परे है कि क्यों अगर जो चंद्रबाबू नायडू हैं, टीडीपी और जन पार्टी ने अलायंस किया भाजपा के साथ में, तो उसके तोड़ के लिए वाईएसआर जो जगनमोहन रेड्डी हैं, वाईएसआरसीपी जो है उसके साथ क्यों अलायंस नहीं करा। इसमें मैं छोटी सी घटना बताना चाहूँगा कि वाईएसआर के जो कांग्रेस जो है, जिनको राजशेखर रेड्डी के नाम से जानते थे, वो सितंबर 2009 में उनकी दुर्घटना में वो हो गया और उस समय जगनमोहन कांग्रेस के सांसद थे और वो मुख्यमंत्री बनना चाहते थे। अब दिलचस्प बात आती है कि वंशवाद का मतलब झंडा लेके चलने वाले राहुल गांधी जो उस समय कांग्रेस के महामंत्री थे, उन्होंने इसका विरोध किया और उन्होंने कहा कि नहीं, ये गलत परंपरा होगी, गलत नज़ीर होगी कि मुख्यमंत्री का बेटा मुख्यमंत्री बने। और उस समय चौदह पंद्रह राज्यों में जो कांग्रेस यूपीए की सरकार थी, तो राहुल गांधी जो वंशवाद के हैं और उन्होंने एक वंशवाद का विरोध किया और उससे एक बिल्कुल अलग जो था समा बन गया और कांग्रेस के हाथ से तेलंगाना भी गया और आंध्रा भी गया। उसके बाद तेलंगाना में वापसी हुई, लेकिन आंध्रा में जैसा आप जहाँ आप सब लोग जानते हैं कांग्रेस का प्रदर्शन बहुत निराशाजनक रहा है।
एक इस बात को लेकर भी उत्सुकता है कि विपक्ष जो है एग्जिट पोल के नतीजों के बाद जैसे और ज़्यादा आक्रामक एग्रेसिव है, तैयारियां हो रही हैं, कांग्रेस का ऑफिस सज रहा है, अखिलेश यादव संदेश दे रहे हैं कि भैया जब तक सर्टिफिकेट हाथ में ना आए डरना नहीं है, और दावा कर रहे हैं कि सरकार तो हम ही बनाएंगे। तो उनके इस आत्मविश्वास दावे में एक, कोई वजह है?
जी हाँ, देखिए बिल्कुल वजह है। और ये हम लोग जो विश्लेषण करते हैं तो देखिए हम आप और हम सब जानते हैं कि चाहे वो हरियाणा हो, चाहे वो महाराष्ट्र हो, चाहे कुछ बिहार का हिस्सा हो, झारखंड हो, ऐसे पाँच छः राज्य हमें नज़र आ रहे हैं जहां विपक्ष ने एक तरीके से वापसी की है। तो जो जैसे हम अंग्रेजी में कहते हैं एब्रेशन, तो एब्रेशन को कभी-कभी हम जो है वो मान लेते हैं कि वही सत्य है, तो उसको हम ओवर एनालाइज करते हैं, ओवर मतलब रीडिंग कर रहे हैं। तो हो सकता है जैसा मैं कह रहा हूँ एग्जिट पोल के नतीजे अगर सही आए तो उसमें विपक्ष की उस तरह से गलती नहीं होगी, लेकिन विपक्ष को लगा कि हरियाणा में देखिए कोई कारण नहीं है कि हरियाणा में जो है कांग्रेस को दस में से पाँच सीटें मिलें या चार सीटें मिलें, तो अगर दस में से चार पाँच सीटें मिल रही हैं तो उसका मतलब पंजाब में भी प्रदर्शन अच्छा होना चाहिए, उसका मतलब दिल्ली में भी प्रदर्शन अच्छा होना चाहिए। राजस्थान में राजस्थान में जैसे जातिवाद की बात है या नरेंद्र मोदी का नाम है, तो अगर उसके बावजूद जो पिछले दो चुनाव में जैसा हम जानते हैं कि 25 में से ज़ीरो मिला है राजस्थान में, अगर वहाँ कांग्रेस को पाँच छः सात आठ सीटें मिली हैं तो ये विपक्ष को एक ताकत देती है कि यही कुछ ना कुछ दो तीन चार मध्य प्रदेश से मिलेंगी, एक दो तीन कुछ छत्तीसगढ़ से मिलेंगी, तो ये दस पंद्रह सीटें बनती हैं। तो ये तमाम बातें, लेकिन ऐसा नहीं जो एग्जिट पोल से नज़र आ रहा है, ऐसा नहीं हो रहा है। तो हम एब्रेशन को, ये हम सब लोगों को, युवा पत्रकारों को भी एक सीख है कि हम चीज़ों को ओवर एनालाइज ना करें। दूसरे एक शब्द में मैं कहता रहता हूँ, जो कुछ लोगों को एतराज़ भी होता है, कि हम अपनी ख्वाहिश को खबर ना बनाएं।
<laughs> जी बिल्कुल। लेकिन सर, इस चुनाव में जिस तरह का प्रचार किया गया, जिस तरह की छवि बनी, तो राहुल गांधी खुद को विकल्प भले ना बना पाए हों, लेकिन एक विपक्ष के नेता के तौर पर उन्होंने स्थापित किया है। क्या कांग्रेस पार्टी इसे एक सकारात्मक लक्षण के तौर पर ले सकती है?
जी देखिए, वही मुझे लगता है कि एक मनोवैज्ञानिक तौर से अगर 75 पार होता है तो एक, एक कांग्रेस को, राहुल गांधी को थोड़ी सी ढाढ़स मिलेगी, चाहे वो विपक्ष में रहे लेकिन नेता प्रतिपक्ष का रोल होगा। लेकिन राहुल गांधी जो अभी तक कर रहे हैं, और अगर वोट परसेंटेज वोट परसेंटेज देखिए कांग्रेस का पिछले दो चुनाव में चौदह और उन्नीस में करीब उन्नीस बीस परसेंट के आसपास रहा है। अगर उसमें तीन चार परसेंट बढ़ता है तो उससे भी कांग्रेस का बहुत ज़्यादा मनोबल बढ़ेगा, क्योंकि वोट परसेंटेज का बड़ा आ, आ, मामला होता है। लेकिन राहुल गांधी को जिम्मेदारी लेना सीखना होगा। वो अगर नेता प्रतिपक्ष नहीं बनेंगे और सदन की कार्रवाई में हिस्सा नहीं लेंगे, सुबह नौ बजे नहीं जाएंगे और तमाम जो उसमें जो मीटिंग्स होती हैं, जो लोग पार्लियामेंट कवर करते हैं उन्हें पता होता है, तो वो अपने आप को ट्वेंटी फोर सेवन एक पॉलिटिशियन, यात्रा करना बहुत अच्छा है, लेकिन यहाँ उन्हें एक सीरियस प्लेयर के रूप में अपने आप को प्रस्तुत करना पड़ेगा। नहीं तो देखिए धीरे धीरे अभी जी कांग्रेस सर्किल में ऐसी बातचीत शुरू हो गई है कि क्या प्रियंका गांधी उनसे बेहतर कैंपेनर हैं। तो ये मुकाबला भाई बहन का रिश्ता बहुत अच्छा है और बहुत मजबूत है और मुझे नहीं लगता उसमें कोई दरार है। लेकिन इस तरह की जो ये एक विस्पर कैंपेन होती है, ये बाद में जाके काफ़ी नुकसान पहुंचा सकती है।
जो एग्जिट पोल के जो अनुमान आए हैं उसमें कांग्रेस के तीन राज्य हिमाचल, कर्नाटक और तेलंगाना, इन तीनों में पिछले एक डेढ़ साल में कांग्रेस की सरकार बनी और वहीं से राहुल गांधी कांग्रेस पार्टी की वापसी हुई। लेकिन उन तीनों राज्यों में कांग्रेस का प्रदर्शन बहुत ख़राब लग रहा है। मतलब कर्नाटक में मुश्किल से दो चार पाँच सीटें मिल जाएं, तेलंगाना में पिछले बार से तो सीटें हो सकता है ज़्यादा मिल जाएं, लेकिन वो फिर भी बहुत कम रही। तो ये क्या कारण है कि छः महीने और एक साल में कांग्रेस वहाँ अपनी पोजीशन रिटेन नहीं कर पा रही है, इसके बावजूद कि वहाँ रेवंत रेड्डी हैं, वहाँ डी के शिवकुमार, जिनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने अपने दम पर वहाँ कांग्रेस की सरकारें बनवा दी।
जी, आपने बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न किया और इसका कोई आसान आंसर नहीं, लेकिन दो तरीके हैं। एक तो जो व्यक्ति की बात होती है कि उसके ऊपर नरेंद्र मोदी फैक्टर जो है वो भारी पड़ रहा है। कांग्रेस ने गारंटी दे रहा है, महिलाओं के लिए बहुत सारी स्कीम्स हैं, पैसा मिल रहा है, तमाम उनको सुख सुविधाएं जैसे कर्नाटक में है, लीडरशिप भी है तमाम समुदाय के हिसाब से, कास्ट के हिसाब से, तेलंगाना में भी कांग्रेस ने बहुत अच्छा चुनाव लड़ा और उससे ज़्यादा कि कांग्रेस के बारे में ऐसा कहा जाता था कि जब वो क्षेत्रीय पार्टी से हार जाती है तो फिर पनप नहीं पाती, और बहुत से ऐसे उदाहरण हैं उत्तर प्रदेश, बिहार, उड़ीसा सब, लेकिन तेलंगाना में उसने बहुत अच्छी और बड़ी मजबूत वापसी की। लेकिन इसके बावजूद अगर वेलफेयरिज्म, मतलब जो कॉम्पिटिटिव वेलफेयरिज्म होता है कि अगर नरेंद्र मोदी जी मतलब दो हज़ार रुपये दे रहे हैं तो कांग्रेस तीन हज़ार रुपये दे रही है, उसके बावजूद अगर कांग्रेस नहीं जीत पा रही है तो इसमें ये एक उनकी एक तरीके के लाचारी दिखाता है। और एक उनको खुद समझना चाहिए कि जब इंदिरा गांधी का जो सिक्का चलता था, जब कांग्रेस के जो पिछले चौवन साल आज़ादी के बाद जो रहे कांग्रेस का, उस समय भी विपक्ष के नेता बहुत अच्छे थे, लेकिन उनकी दाल नहीं गली, क्योंकि जो जवाहरलाल नेहरू या इंदिरा गांधी या बाद में राजीव गांधी उनसे ज़्यादा मजबूत थे, मतलब जो शख्सियत, जो पर्सनालिटी कल्ट होता है। दूसरी जो मुझे लगता है कि ये चुनाव के रिजल्ट थोड़े से अलग होंगे, या मेरा अपना एक आकलन है, वो इसलिए क्योंकि महिला वोटर, महिला वोटर देश में पहली बार एक अलग किस्म का एक वोट पूरा का पूरा बैंक बना है, क्योंकि पहले वोटर, महिला वोटर जो होती थी वो ऐसा माना जाता था कि वो परिवार में जैसा लोगों की एक जो राजनीतिक सोच होती थी उसी की तरह वोट देती थी। लेकिन यहाँ जब महिलाओं को पैसा डायरेक्टली मिलने लगा है कैश ट्रांसफ़र वगैरह में, तो महिला उसका एक रिटर्न करना चाहती है। अब सेंटर भी पैसा दे रहा है, स्टेट भी पैसा दे रहा है, तो स्टेट का पैसा क्या महिलाओं को ज़्यादा प्रभावित करेगा या नहीं, ये ये चुनाव इस्टेब्लिश करेगा।
और एक और जो एक आंकड़ा निकल कर आया एक्सिस माई इंडिया के सर्वे में कि जो मुस्लिम वोट है वो 2009 में जितना बीजेपी ने गेन किया था, लगभग उन्नीस तीन हाँ 2019 में, वो बीजेपी का मुस्लिम वोट घट रहा है और इंडिया और कांग्रेस पार्टी का जो मुस्लिम शेयर है वो बढ़ रहा है। लेकिन उसके बजा उसके बावजूद बीजेपी की सीटें बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं और कांग्रेस और इंडिया अलायंस की सीटें उतनी नहीं बढ़ रही हैं।
जी देखिए, बड़ा एक आसान चीज़ है ये समझने की। ये एक चीज़ कहलाती है जो ज़मीनी स्तर के ऊपर नज़र आता है, ये काउंटर पोलराइजेशन की वजह से होता है। पहले ऐसा ही माना जाता था और कांग्रेस ने इसका आविष्कार किया और बहुत सी जो सेकुलर पार्टीज जिनको हम कहते हैं उन्होंने ये करा कि उनको एक बहुसंख्यक समाज के वोट मिले, तीस परसेंट वोट मिले और साठ या सत्तर, अस्सी, नब्बे जितने प्रतिशत जो है उनको अगर अल्पसंख्यकों को वोट मिले तो वो आसानी से चुनाव जीत जाते थे। जब से भाजपा आई है तो इसको जो ये अल्पसंख्यकों का एक तरफा वोट डालने का जो एक मिजाज बन गया था या जो एक पैटर्न था उसको तोड़ने में भाजपा ने एक बहुसंख्यक एक अपना एक पोलराइजेशन करा। इसीलिए आप देखेंगे कि रामपुर और संभल और सहारनपुर जैसे उत्तर प्रदेश की बहुत सारी सीटें, बिहार में भी ऐसी सीटें हैं बहुत सारी जहां जिसे हम कहते हैं मुस्लिम बाहुल सीट है, लेकिन वहाँ के ऊपर कई मुस्लिम प्रत्याशी खड़े होते हैं और भाजपा जीत जाती है। तो ये रिवर्स पोलराइजेशन, रिवर्स कंसोलिडेशन होता है। इसमें देखिए ममता बनर्जी का जो तरीका है, अब रिजल्ट जो भी आए वो थोड़ा अलग रहा, क्योंकि ममता बनर्जी को 2021 के चुनाव में हमने देखा कि उनको 48-50 फीसदी के करीब बहुसंख्यक वोट मिला और अस्सी नब-, अस्सी परसेंट से ज़्यादा, अट्ठासी परसेंट मेरे ख्याल से उनको अल्पसंख्यक वोट मिला। तो इसलिए ममता बनर्जी का कोई बाल बांका नहीं कर पाया, लेकिन वही स्थिति अखिलेश यादव और तेजस्वी यादव वो नहीं कर पाए।
रशीद सर, <clears throat> मेरा सवाल एग्जिट पोल के आंकड़ों को लेकर नहीं है। आप लंबे अरसे से कांग्रेस को कांग्रेस के इंटरनल सारी गतिविधियों को देख रहे हैं। आपने सोनिया गांधी की ऑटोबायोग्राफी भी लिखी, उसमें आपने 2004 के लोकसभा चुनाव और उससे ठीक पहले हुए विधानसभा चुनाव, जिस समय कांग्रेस एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस से जूझ रही थी, उसकी एक तस्वीर पेश की थी कि कैसे चुनाव रिजल्ट आने से पहले कांग्रेस कॉन्फिडेंट हुई थी सोनिया गांधी के नेतृत्व में। आज की स्थिति में पूछना चाह रहा हूँ आपसे, कल रिजल्ट आएगा, उससे पहले कांग्रेस के आज की स्थिति क्या है? ठीक है कि कांग्रेस का आधिकारिक दफ्तर सज रहा है, लेकिन नेताओं के बीच में क्या वैसा एंथुजियाज्म है? क्योंकि राहुल गांधी दो सौ पंचानवे का फिगर दे रहे हैं। 2004 की कांग्रेस, 2024 की कांग्रेस, आज की तस्वीर क्या है?
जी, बड़ा ज़मीन आसमान का फ़र्क है। देखिए, 2004 में कांग्रेस में एक मतलब जो लीडर थे, आ, हो सकता है हम मीडिया जगत के लोगों को इतना भरोसा नहीं था, लेकिन सोनिया गांधी का आकलन और कांग्रेस पार्टी में एक आत्मविश्वास था। और वो जैसे मैंने उसमें आपने ये बात 2004 की कही, मैं तो सतहत्तर में जाऊंगा, जो इंदिरा गांधी बुरी तरीके से आ रही थी और पहली बार कांग्रेस जो थी बिल्कुल एक तरीके से उसका जो ये नॉर्थ इंडिया होता है, सेंट्रल इंडिया और जो वेस्ट इंडिया, इन तमाम मतलब एक समझिए तीन चौथाई भारत देश के उससे कांग्रेस जो थी बिल्कुल सिमट गई थी, लेकिन तब उसका आत्मविश्वास उसने नहीं खोया। आज आप अगर किसी कांग्रेस जन से बात करें, और क्योंकि हमारा एक ऐसा संवाद होता है, तो उनको आत्मविश्वास नहीं है, सिर्फ कहने के लिए, खानापूरी के लिए कहते हैं। क्योंकि देखिए, लोकतंत्र में दो सौ बहत्तर का एक फिगर होता है, पाँच सौ तैंतालीस में दो सौ बहत्तर। अब दो सौ बहत्तर आपकी नहीं आ रही है, आप गठबंधन में है, तो कम से कम हाफ और हाफ हो कि मतलब दो सौ बहत्तर का आधा मिले जो दो हज़ार चार में मिला। आज कांग्रेस जो है वो पचहत्तर पार उसी के लिए कि उसको एक अपना अचीवमेंट मानेगी, सौ पार तो मुझे लगता है अगर कांग्रेस सौ पार हो जाता है तो एग्जिट पोल गलत साबित होगा और भाजपा को फिर दो सौ बहत्तर अपने दमबूते पे लाने में दिक्कत होगी। तो आत्मविश्वास की कमी है, उसका मनोबल टूट चुका है, उसकी लीडरशिप नहीं है और उसके पास उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करे। दरअसल कोई पॉजिटिव एजेंडा नहीं है। कांग्रेस आज ये भी नहीं कह पा रही है कि आर्थिक सुधार तो हम लाए थे, देश की इकोनॉमी हमारी जिम्मेदारी है। वो उल्टा उल्टा कह रहा है कि मार्केट में मैनिपुलेशन के लिए ये ऐसा मतलब सट्टे से जो है एग्जिट पोल इंस्पायर्ड है। कांग्रेस को राष्ट्रीय सुरक्षा में पाकिस्तान के खिलाफ तीन लड़ाई लड़ी और तीनों बार जीते। राष्ट्रीय सुरक्षा को लेकर कांग्रेस की एक बड़ी देश में भूमिका और योगदान, तो कांग्रेस में एक सेंस ऑफ ओनरशिप नहीं है नेशनल सिक्योरिटी को लेकर के और ख़ासतौर से इकोनॉमी को लेकर, जो देश के मिडिल क्लास, तो मिडिल क्लास से उसका संवाद टूट गया है। इस तरह से युवाओं में ऐसा कुछ सर्वे में मैंने देखा आया है कि इस समय जो 18 से 25 का जो जो युवा है वो भाजपा से, नरेंद्र मोदी से थोड़ा हताश या मायूस है, लेकिन वो मायूसी के बावजूद जो है वो आ, मतलब कांग्रेस को उसी तेज़ी से या उस गति से वोट नहीं दे रहा है। तो मतलब क्या देशवासी, मतलब जैसे हम फिर अंग्रेजी में कहूँगा हैप्पी टू बी अनहैप्पी है कि मतलब <laughs> उनको विषम परिस्थितियाँ अच्छी लग रही हैं, ऐसा नहीं होता, ये इंसानी मिजाज के विपरीत है।
अच्छा सर, आपने इसमें कांग्रेस के लिए एक, एक संभावना देखी कि 75 पार अगर जाती है तो भी कांग्रेस के पास सेलिब्रेट करने के वैलिड रीज़न है, लेकिन मैं इसको ज़रा उत्तर प्रदेश के संदर्भ में रीजनल पार्टीज़ के, उत्तर प्रदेश या बिहार भी मान लीजिए, अगर इसी तरह का नतीजा आता है जैसा एग्जिट पोल प्रेडिक्ट कर रहा है, तो रीजनल पार्टीज़ का तो संकट बढ़ता हुआ आपको नहीं दिख रहा है? अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी हो, बिहार में राजद हो, ये लोग सत्ता से दस-दस साल अगर दूर रहेंगे और इनको जनता इस तरह से नकारेगी, तो आप रीजनल पार्टीज़ की पॉलिटिक्स पर क्या टिप्पणी करना चाहेंगे अगर नतीजे ऐसे ही रहते हैं तो?
जी, ये भी एक बड़ा महत्वपूर्ण विषय है। देखिए, इसमें ही फिर कांग्रेस को एक उम्मीद की किरण नज़र आती है, क्योंकि अगर अगर जैसा एग्जिट पोल का परिणाम बता रहा है, अगर आंध्रा में जो है जगन मोहन रेड्डी की हार होती है और इसी तरीके से बीजू जनता दल की उड़ीसा में, बंगाल में ममता बनर्जी को झटका लगता है, बीएसपी का उत्तर प्रदेश में अस्तित्व तकरीबन चुनावी एतबार से ख़त्म हो रहा है, अगर उनका वोट जो दलित दलित वोट पे पकड़ थी वो ढीली होती है, तो इन सब जगह के ऊपर जो है उसको आने वाले समय में कांग्रेस का को लाभ होगा। कल मैंने राजदीप सरदेसाई से भी ऐसी बात कही कि अगर ऐसा कहा जाता है कि आपको अगर एक प्लेट में गर्म खिचड़ी मिले तो आप गर्म खिचड़ी में अगर आप बीच में एकदम से हाथ डालेंगे तो हाथ जल जाएगा, तो किनारे किनारे खाते हैं। अब राजनीतिक रूप से मतलब आप खिचड़ी को आप अगर उस तरह से देखें तो उसमें अभी हरियाणा का चुनाव होने वाला है, जहां आपको हम सबका यहाँ आकलन है कि वहाँ पर विपक्ष और ख़ासतौर से कांग्रेस मजबूती में आ रहा है। आ, उसके बाद महाराष्ट्र का चुनाव है, फिर वहाँ गठबंधन मजबूत है। दिल्ली का चुनाव है जहाँ आम आदमी पार्टी का दमखम है, मतलब असेंबली के चुनाव में, और उसके बाद फिर बिहार का होगा और तमाम ऐसे राज्य। तो अगर विपक्ष जो है ये राज्यों के चुनाव जीतती रही तो उसका पकड़ जो है बहुत मजबूत हो जाएगी और फिर एक समय आएगा जब वो उनतीस के आसपास की वो भाजपा को भी एक कड़ी चुनौती दे सकेगी।
सर, इस पूरे चुनाव में स्विंग स्टेट की चर्चा बहुत ज़्यादा हुई। उसमें से महाराष्ट्र और बिहार ऐसे दो स्टेट रहे हैं जहाँ पे बीजेपी को बहुत फजीहत, मतलब बहुत मुश्किल में दिखी। तो महाराष्ट्र और बिहार में आप एनडीए और इंडिया की लड़ाई को कैसे देखते हैं?
जी, महाराष्ट्र में देखिए बहुत दिलचस्प लड़ाई हुई और बड़ी बराबरी की, और ये दिखाता है कि देखिए जो हम सब ये कहते हैं कि साम दाम दंड भेद, उसका जो व्यवहारिक सेंस में उसका ज़्यादा मैं खुलासा नहीं कहूँगा, लेकिन जिसका जो हुआ महाराष्ट्र में जो घटनाक्रम, उसको जनता ने उस तरीके से पसंद नहीं किया। एग्जिट पोल भी उसको थोड़ा दर्शाता है कि चाहे वो एनसीपी शरद पवार हो, चाहे वो उद्धव ठाकरे की शिवसेना हो, उसकी पकड़ कमज़ोर नहीं हुई है। तो ये एक तरीके से लोकतंत्र के लिए शुभ संकेत है। और यही के तकरीबन बिहार में भी यही कैफियत है कि अगर तेजस्वी यादव ने जिस तरह का वहाँ नेतृत्व संभाला है और जो जिस तरह का वहाँ गठबंधन C P I M L और कांग्रेस के साथ किया है, वो हो सकता है विधानसभा के चुनाव में उसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो। तो ये जो हमारी जो एक इंडिया स्टोरी हम कहते हैं, वो इंडिया स्टोरी में देखिए बड़ी दिलचस्प बात यह है कि एक तरफ तो नरेंद्र मोदी जी की पकड़ मजबूत हो रही है, भाजपा फल फूल रही है सारी, लेकिन उसके साथ साथ राज्यों में विपक्ष का बहुत अच्छा मौका है। तो लोकतंत्र के लिए मुझे लगता है जो चेक एंड बैलेंस की अगर राज्यों में गैर भाजपा सरकारें होंगी तो आप देखिएगा कि देश के लिए और तमाम संविधान और तमाम चीज़ें जिसकी हम चर्चा करते रहते हैं वो बेहतर होगा।
भी सीटों के मामले में होता है, मतलब कांग्रेस पचहत्तर सौ के आसपास भी होती है, कांग्रेस सेलिब्रेट तो कर सकती है, लेकिन इसके बावजूद राहुल गांधी की लीडरशिप को लेकर फिर सवाल उठने चाहिए या उठेंगे? वो कांग्रेस की इंटरनल पॉलिटिक्स में राहुल गांधी का क्या फ्यूचर होगा?
जी देखिए जी देखिए सवाल उठेंगे और मुझे लगता है सवाल दब भी जाएंगे, क्योंकि देखिए कांग्रेस ने पहले आ, आ, वंशवाद की एक पार्टी, मतलब गांधी परिवार से जुड़ी हुई पार्टी रही है और उसमें पूरा जवाहरलाल नेहरू से लेकर राहुल गांधी तक का एक वर्चस्व रहा है, लेकिन दरअसल वो पार्टी खुद अपने आप को बदलना नहीं चाहती। मल्लिकार्जुन खड़गे बने, एक दलित राष्ट्रीय अध्यक्ष बने, लेकिन कोई भी फैसला लेने से पहले वो दाएं बाएं देखते हैं, मतलब कि राहुल गांधी क्या चाह रहे हैं। अब राहुल गांधी चाहते हैं या नहीं चाहते हैं, लेकिन एक राजनीतिक विरासत या जो राजनीतिक धरोहर है कांग्रेस पार्टी की, उन्हीं के नाम से आज हम उनकी बात भी कर रहे हैं, पूरे चुनाव में भी उसी की बात भी। तो चुनाव जो मतलब कांग्रेस की जो राजनीति है वो राहुल गांधी के इर्द गिर्द रहती है। तो जब तक कांग्रेस जन खुद अपने आप को डेमोक्रेटाइज नहीं करेंगे कि जैसे अभी जैसे आप बात कर रहे हैं कि पचहत्तर सांसद आते हैं और उसकी संख्या सौ तक होती, या तो राहुल गांधी उसका नेतृत्व संभालें, या एक मतलब लेखक होने के नाते आ, मैं मुझे लगता है कि वो वहाँ के ऊपर एक जो भी आदमी, चाहे वो शशि थरूर हो, चाहे वो मनीष तिवारी हो, चाहे जो भी जीत के आता है, जिसको थोड़ा सा अपना एक महत्वाकांक्षा हो, मतलब आ, पार्टी के अनुशासन के दायरे में, वो चुनाव लड़े। पिछली बार क्या हुआ आप लोगों ने देखा, और मैं इसका कोई राजनीतिक टिप्पणी नहीं करना चाहता, लेकिन कांग्रेस का नेता कौन था? कांग्रेस के नेता अधीर रंजन चौधरी थे, जिनकी ना वो एक बहुत अच्छे वक्ता थे, ना बहुत रणनीतिकार। तो कांग्रेस की लोकसभा में जो थी इमेज बहुत और जो परफॉर्मेंस थी वो बहुत ख़राब थी। मतलब राजनीतिक दल चाहता है कि उसका सबसे बेहतर चेहरा और सबसे सक्षम व्यक्ति आगे आए। अगर राहुल गांधी अपने आप को सक्षम समझते हैं तो उसका नेतृत्व संभालें। तो ये आज हमने देखा कि प्रियंका गांधी का पूरे देश भर में सभाएं हुई, कांग्रेस को वोट जितना, लेकिन प्रियंका की सभा में लोगों ने उसको संजीदगी से सुना और लोगों को उनके विरोधी भी कहते हैं कि प्रियंका गांधी जब बोलती हैं तो उनके बोलने में एक इस खासतौर से चौबीस के लोकसभा चुनाव में वो कुछ जो अच्छे वक्ता उभरे हैं उनमें से एक प्रियंका गांधी का नाम लिया जाता है, जो निष्पक्ष रूप से जो चुनाव को देखते हैं। तो ये सारी की सारी कांग्रेस को या विपक्ष को अपना जो बेहतरीन लोग हैं या बेहतरीन इशूज़ हैं उसको लेकर के जनता के बीच में सामने जाना पड़ेगा।
जी, मेरा जो मूल सवाल ये था कि कांग्रेस संसदीय दल के नेता अगर राहुल गांधी बन भी जाते हैं, पचहत्तर या सौ सांसदों के नेता बन जाते हैं, विपक्ष के नेता बन जाते हैं, वो चेहरा तो पहले से हैं ही, लेकिन क्या अगले पाँच साल दो हज़ार उनतीस का जब चुनाव होगा तब भी क्या राहुल गांधी इस स्थिति में होंगे कि वो कांग्रेस का नेतृत्व करें, बीजेपी से लड़ाई लड़ें? क्या इतनी लंबी दूरी की लड़ाई सौ सांसदों या पचहत्तर पार्टी पचहत्तर सांसदों वाली पार्टी के नेता के तौर पर राहुल गांधी करने की स्थिति में होंगे इस चुनाव के बाद?
देखिए, दो बातें हैं। एक तो वो राहुल गांधी के खुद विवेक के ऊपर निर्भर करता है, कांग्रेस के खुद जो उसके कार्यकर्ता या उसके जो एआईसीसी के डेलीगेट्स हैं उन पर निर्भर करता है, क्योंकि हमारे यहाँ हम सब जानते हैं कि राजनीतिक दलों में एक तरह से तथाकथित रूप से मैं कहूँगा एक अपना एक इंटरनल डेमोक्रेसी और लोकतंत्र होता है और एक उनकी चुनाव प्रक्रिया होती है। जो दूसरी सबसे बड़ी बात है जो मुझे लगता है कि एक इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वर की नज़र से कि हमें, इसलिए मैंने कहा वोट शेयर बड़ा महत्वपूर्ण है कि अगर कांग्रेस उन्नीस उन्नीस बीस परसेंट से अगर तेईस चौबीस प्रतिशत लाने में कामयाब होती है तो एक उसकी सफलता मानी जाएगी, क्योंकि बहुत विषम परिस्थितियाँ हैं। अगर आप देखें जो देश की जो इस समय राजनीतिक स्थिति है, उस स्थिति में कितनी बार कांग्रेस टूटी, मैं बड़ा मुझे अजीब सा लगता है, क्योंकि देखिए कांग्रेस में जब भी विषम परिस्थितियों में स्प्लिट हुई, 1967 में पहली बार गैर भाजपा और गैर कांग्रेस सरकारें बनी और उसमें 69 में कांग्रेस का बड़ा स्प्लिट हुआ। 1970 में इंदिरा जी चुनाव हारी तो दो तिहाई कांग्रेस जन पार्टी छोड़ के चले गए। लेकिन अजीब बात है और दिलचस्प बात भी है कि 14 और 19 दो बड़ी हार हुई, लेकिन कांग्रेस में कोई कांग्रेस दो फाड़ नहीं हुई, बल्कि कांग्रेस में महत्वपूर्ण नेता 140, 135 जो भी आप गिनती गिनना चाहे महत्वपूर्ण नेताओं की, वो चले गए और 100 से करीब ज़्यादा महत्वपूर्ण नेता जो हैं वो भाजपा में गए और मेरे ख्याल से 45 या 45 और 55 के बीच का कोई फिगर है जो इस समय चुनाव भी लड़ रहे हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं जो कांग्रेस के लिए बहुत उसको चैलेंज, क्योंकि एक बार आदमी गिरे तो संभल जाता है, बार बार गिरे उसका संभलना बहुत मुश्किल होता है। तो इसमें राहुल गांधी को कुछ क्रेडिट भी मिलेगा और कांग्रेस जन में अगर उनके प्रति विश्वास है कि वो चार परसेंट वोट इस टाइम बढ़ा है और उनतीस आते आते वो वोट परसेंटेज अट्ठाईस परसेंट उनतीस परसेंट हो जाएगा, तो मुझे लगता है कांग्रेस भाजपा को एक भरपूर चुनौती देगी। देखिए, उम्र के एतबार से भी, और ये मैं कोई इसलिए नहीं कह रहा कि आ, मेरा अपना ऐसा आकलन है कि कोई भी राजनेता का, और उसमें नरेंद्र मोदी जी भी शामिल है, बहुत दिनों से वो राजनीति में थे, लेकिन साठ के बाद आदमी का पॉलिटिकली मतलब एक जो कहते हैं ना, कहते हैं गोल्डन पीरियड शुरू होता है। तो राहुल गांधी तो अभी 1970 की पैदाइश से मतलब चौवन साल की उम्र है, तो वो 59 होंगे उनतीस में। ये कोई आप लोगों की बात थोड़ी अटपटी लगेगी, लेकिन कांग्रेस का अगर कांग्रेस फिर भी संभल जाए, क्योंकि देखिए जो मैं फिर बार बार कहता हूँ, विपक्ष उसमें वाम दल और ये दक्षिणपंथी, मतलब चाहे वो भारतीय जनसंघ हो या उससे जुड़े हुए जितने, उन्होंने भी देखिए चौवन पचपन साल इंतज़ार किया और वो नेता प्रतिपक्ष जो था उन्नीस सौ मतलब जो था 1969 उन्नीस सौ उनहत्तर तक कोई नेता प्रतिपक्ष नहीं था देश में, और नेता प्रतिपक्ष बना भी जब कांग्रेस टूटी तो उसका नेता प्रतिपक्ष बना।
तो अभी तो कांग्रेस को केवल 10 साल हुआ है। मतलब मैं ऐसी बात कह रहा हूँ जो मैं फिर कह रहा हूँ कि थोड़ा सा लोगों को हो सकता है सहज ना लगे, लेकिन ये एक कालचक्र होता है, राजनीति में उतार चढ़ाव आते हैं। तो इस तरह से मुझे लगता है कि कांग्रेस को या तो उसका कोई ऑल्टरनेट वो हो। देखिए आज भी ये चुनाव हुआ, मैंने प्रियंका गांधी की बात करी, एक शशि थरूर और चार पांच लीडर्स का मैं नाम ले सकता हूँ जिनको देश में अलग अलग जगह जाके उन्होंने सभाएं की, लेकिन कांग्रेस का कोई एक ऐसा नेता नहीं है जो राहुल गांधी, प्रियंका गांधी के, के अलावा जिसको देश में बाहर जगहों से, पूर्वोत्तर से या दक्षिण से या उत्तर से या मध्य भारत से उसको बुलाया गया हो और कहा गया हो कि आप हमारे लिए प्रचार प्रसार करें।
रशीद सर, जो आप सजेस्ट कर रहे हैं कि नेता प्रतिपक्ष का पद जैसे राहुल गांधी अगर लें, अगर सत्ता नहीं जीत पाती है कांग्रेस, अगर चुनाव नहीं जीत पाती है तो, लेकिन सर क्या संसदीय माहौल, संसदीय परंपरा जो इस देश ने उन्नीस सौ बावन से देखी, क्या संसदीय माहौल आज वही है कि एक नेता प्रतिपक्ष के पास इतना लेवल प्लेइंग ग्राउंड है कि वो अपनी बात कहे और देश सुने? क्योंकि हम दो बातें देखते हैं, मैं थोड़ा सवाल लंबा हो जाएगा सर, कि एक प्रधानमंत्री संसद के अंदर भाषण देते हैं संसदीय परंपरा के मुताबिक, जो ही वो बाहर निकलते हैं तो उनके भाषणों में मंगलसूत्र, भैंस खोलने वाली बात, मुसलमानों की बात एकदम बैलेटेंट तरीके से आती है। पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह पर बार बार फैक्ट चेक भी हो रहा है कि उन्होंने कहा कि मुस्लिमों को वो संपदा बांट देंगे। प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने ऐसा नहीं कहा, तमाम फैक्ट चेक की स्टोरी हुई, लेकिन ये लगातार चुनावी रैलियों में कहा जाता है। क्या आपको लगता है कि संसद में दिए गए भाषण या संसद में किए गए काम का अब उस तरीके से ग्राउंड पर असर पड़ रहा है जैसे पहले पड़ा करता था? अब तो सर ग्राउंड पर तो चुनाव ही अलग हो जाता है, संसद में आप बड़ा सोबर बने रहिए, सिंसियर बने रहिए, अच्छे सवाल पूछते रहिए, क्या वैल्यू है उसकी?
नहीं देखिए, ये आपका प्रश्न है और प्रश्न में भी काफ़ी आपने उत्तर भी उसका दिया है, लेकिन मेरा मानना ये है कि जहाँ जन भावनाएं जुड़ी हुई होती हैं, लोकतंत्र है, वहाँ हम कोई इस तरह का कोई डिसिप्लिन नहीं इन्फोर्स कर सकते। ये प्रधानमंत्री या कोई भी राजनेता है उसके विवेक के ऊपर निर्भर करता है कि वो उसको कौन सी भाषा, किस किस्म का संवाद स्थापित करता है और जनता उसमें कैसे रिएक्ट करती है। अगर हम फिर वही एग्जिट पोल का वोट माने तो एक मैंडेट थ्योरी हमारे देश में है, तो मैंडेट का मतलब ये रहता है कि वो व्यक्ति जो है उसने जो कहा है वो जायज़ है। मुझे लगता है राहुल गांधी को बहुत सारे व्यवहारिक काम करने होंगे, या अगर विपक्ष मतलब एक नेता प्रतिपक्ष के रूप में अगर राजनीतिक दल आते हैं तो देखिए ब्रिटेन में जैसे होता है एक शेडो कैबिनेट का कॉन्सेप्ट है कि आप तमाम विदेश मंत्रालय और कांग्रेस के पास बहुत टैलेंट है, या संपूर्ण विपक्ष की हम बात करें उनके पास बहुत टैलेंट है, आप एक शेडो कैबिनेट बना सकते हैं और तमाम डिपार्टमेंट्स की, तमाम विभागों की आप एक तरीके से ही एक उस पर चेक रखें। और आज पूरा सोशल मीडिया का ज़माना है, आरटीआई का ज़माना है, इन तमाम चीज़ों का इस्तेमाल करें। देखिए सोशल मीडिया की चीज़, और आप लोग मुझसे बेहतर यहाँ जानते होंगे कि सोशल मीडिया का मामला भी बहुत बदला है। जैसे चौदह में जो सोशल मीडिया का जो काम था वो उन्नीस में एक तरीके से चलता रहा और चौबीस में विपक्ष ने भी उसका बराबरी से मुकाबला किया। और नरेंद्र मोदी जी का देखिए कि उन्होंने पहले उन्नीस में करीब बीस इंटरव्यू दिए थे, जो हम जिसे मेन स्ट्रीम मीडिया कहते हैं, और अब की उन्होंने सत्तर बहत्तर इंटरव्यू दिए। तो उसके उन्होंने वो इंटरव्यू दिए और उसके बाद वो सोशल मीडिया, जो उनका अपना सोशल मीडिया का नेटवर्क था, उसके ज़रिए वो जनता में वो बात अपनी उन्होंने पहुंचाने का प्रयास किया। तो उन्होंने मेन स्ट्रीम मीडिया का इस्तेमाल किया। अब कांग्रेस और विपक्ष जो है वो मेन स्ट्रीम मीडिया का, मतलब टेलीविज़न चैनल्स का जो है उमूमन बाइकआउट करता नजर आता है। तो मुझे लगता है बहुत सी चीज़ें उन्हें व्यवहारिक रूप से देखनी होंगी और केवल आ, क्योंकि विपक्ष और मीडिया उसका चोली दामन का साथ है। आ, मैं फिर बताता हूँ कि जैसे उन्नीस सौ सतहत्तर में तो मीडिया का बड़ा महत्वपूर्ण रोल था जो इंदिरा गांधी को झझकोरने और हिलाने और बाहर करने में, और उसमें कोई क्विड क्विड प्रो को नहीं था कि मीडिया को कोई उसका फ़ायदा हुआ। मीडिया ने एक अपना एक दायित्व निभाया। इस तरीके से इंडिया अगेंस्ट करप्शन में जो आप लोगों ने, बहुत से लोगों ने देखा होगा, जो 11 से 13 के बीच में देश में स्थिति थी और जो उसमें मीडिया का भी एक रोल था। तो ये आज विपक्ष को इसका रिव्यू करना चाहिए कि वो इस तरह का मेन स्ट्रीम मीडिया का एक तथाकथित बाइकआउट करके अपने पैर पे कुल्हाड़ी तो नहीं मार रहे हैं। तो इसलिए वो स्पेस उन्हें लेना चाहिए। सोशल मीडिया का स्पेस है, तमाम चीज़ें करनी होंगी। ये कहना कि कोई आदमी जो है वो अपनी मर्यादा का उल्लंघन कर रहा है, वो पर्याप्त नहीं होगा। देखिए, मैं एक और बात आपसे कहना चाहूँगा, हमारे देश में जो संसदीय प्रणाली है वो Westminster model of parliamentary democracy है। अब ब्रिटेन में दल बदल नहीं होता, या वेस्टर्न डेमोक्रेसीज में आप सब लोग स्टूडेंट हैं, मतलब राजनीतिक शास्त्र के, तो आपने देखा होगा वहाँ डेमो वहाँ बड़ा दल बदल बुरा माना जाता है। यहाँ दल बदल खूब फल फूल रहा है और जनता उसको वोट देती है, वो चुने जाते हैं। इसी तरीके से यहाँ के ऊपर जो मर्यादा का पालन जो है वो करना कोई बड़ी बात नहीं माना जाता। जैसे लालू यादव का मुझे एक उदाहरण याद है, एक बार उन्होंने बयान में कहा था कि मैंने हॉकी ग्राउंड देखा, फुटबॉल ग्राउंड देखा, पोलो ग्राउंड देखा, ये मॉडल ग्राउंड क्या होता है? उनसे इस्तीफे की बात हुई थी कि आप मॉडल ग्राउंड के ऊपर इस्तीफा दें, तो उन्होंने कहा मॉडल ग्राउंड क्या होता है। तो अगर ये लालू जी ने तो एक विनोद में कहा होगा, लेकिन मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर जनता में उस तरह से सेंसिटिव नहीं है तो आपको जनता के बीच में जाके करना पड़ेगा। केवल चुनाव से दो महीने पहले तैयारी करना। इसी तरीके से जो इलेक्शन मैनेजमेंट का काम है, जो बड़ी पोल सर्वे एजेंसीज वगैरह करती हैं, क्यों कांग्रेस इतने साल में वो प्रशांत किशोर और सुनील कानूगोलू और नरेश अरोड़ा के चक्कर में पड़ी रहती है, उसने अपना मैकेनिज्म क्यों नहीं बनाया? पैसे खर्च करते हैं, हम सब जानते हैं, ये ओपन सीक्रेट है कि लाखों करोड़ों रुपए चुनाव में खर्च होते हैं। तो आप अपना एक 24/7 एक इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम क्यों नहीं बनाते हैं? आप लोगों को हायर करें, प्रोफेशनल्स को, अगर आईपैक और ये तमाम एजेंसीज कर सकती हैं तो विपक्ष भी कर सकता है और उसका काम करें और उसमें आपको रिजल्ट अच्छे मिलेंगे। किसी भी जगह पर अगर आप प्रोफेशनल ढंग से करते हैं तो ऐसी बहुत सी चीज़ें जो हैं जो की जा सकती है। क्यों अपना कुछ आ, मीडिया, ऑल्टरनेटिव मीडिया में मतलब आ, एक क्रेडिबल तरीके से और अपने ऑल्टरनेटिव्स क्यों नहीं बनाए गए? क्योंकि जैसा हम जानते हैं इंटरनेट ने सबको एक इक्वल अपॉर्चुनिटी दे रखी है। बहुत सारे इसके जो विपक्ष की दुविधाएं हैं उसके जवाब है, सोल्यूशन है, बशर्ते आदमी को समझे। देखिए, आप डॉक्टर पास तब जाते हैं जब आपको लगता है कि हाँ मेरे कुछ स्वास्थ्य में कुछ गड़बड़ है। विपक्ष को अगर यही लगता है कि उसके स्वास्थ्य में कोई गड़बड़ नहीं है तो वो समाधान कैसे होगा?
सर, लोकसभा चुनावों के लिए हमारे चैनल ने बहुत जगह लोगों से जाकर बातचीत की, उनसे मुद्दे पूछे और उन मुद्दों में बीजेपी सरकार के लिए, एनडीए सरकार के लिए नाराज़गी हमने देखी। तो उस नाराज़गी को लेकर उन्होंने ये तक कहा कि हम अब जवाब जो है वोट से देंगे, एग्जिट पोल के नतीजे कुछ और दिखा रहे हैं। तो ऐसे में याद आ जाता है 2004 का एग्जिट पोल, जो कि इंडिया शाइनिंग का नारा जो था उसको भी फेल हो गया था, तो एग्जिट पोल भी गलत साबित हुए थे। तो क्या 20 साल के बाद साल 2024 में एग्जिट पोल ये जो इतिहास है वो दोहरा सकता है, गलत साबित हो सकते हैं?
देखिए, हो सकता, देखिए मैं वैसे ही कह रहा हूँ, लोकतंत्र है और एग्जिट पोल या कोई भी एजेंसी हो, लेकिन जैसा मैंने कहा कि ऐसा नहीं हुआ है कि उसका डायरेक्शन गलत हो। सीट ज़रूर जो है, सीट के आकलन में हेर फेर हो सकता है, तो एग्जिट पोल का डायरेक्शन गलत नहीं होगा। अगर गलत होगा तो एक राजनीतिक रूप से रूप से बड़ा भूचाल आएगा। दरअसल लोग जो हैं, जो वोटिंग पैटर्न, वो एक बदलाव कब चाहते हैं? जब बदलाव तब चाहते हैं जब उन्हें बहुत विषम परिस्थितियां लगती हैं, उन्हें लगता है कि अब बहुत हो गया, पानी सर से ऊपर हो गया। और ऐसा बहुत से लोगों का आकलन है जो ज़मीनी उन्होंने जो ग्राउंड रिपोर्ट करी तो उन्हें लगा कि लोग परेशान हैं, नौकरियों की परेशानी है, युवाओं के एम्प्लॉयमेंट की परेशानी है, महंगाई बढ़ रही है, लेकिन वो इतने ज़्यादा उन्हें अभी भी नरेंद्र मोदी जी में भरोसा है। तो ये विश्वसनीयता जो होती है, विश्वसनीयता जो इंदिरा गांधी में भी थी और नरेंद्र मोदी में भी आई है, उसकी कार्ड जो है वो विपक्ष नहीं पा पा रहा है। और एक और बात होती है जो आप जो कह रही है कि हम गए और ऐसा पता चलता है कि लोग नाराज़ हैं। दरअसल क्या होता है कि आ, एक सी वोटर में यशवंत देशमुख जी ने मूड ऑफ द नेशन में बताया था इंडिया टुडे के उसमें कि दोनों उस समय इंडिया अलायंस और एनडीए पैंतालीस पैंतालीस परसेंट वोट शेयर के ऊपर हैं। वो पूरे देश में हर जगह पैंतालीस परसेंट नहीं होता कि दक्षिण में हो सकता है कि इंडिया का पलड़ा भारी हो, उत्तर में एनडीए का, लेकिन थ्योरेटिकली स्पीकिंग आप हर दूसरे आदमी से वो मिलते हैं, उसकी राय अलग होती है। तो जब हम आकलन करते हैं या इस तरीके की चीज़ें होती हैं, उसमें हमारा अनुमान कई बार गलत हो जाता है। और जो मैंने ख्वाहिश और ख़बर की बात करी, एक और चीज़ होती है जो होता है कि जिसे हम कहते हैं प्रोसेस ऑफ सोशलाइजेशन। जो हम लोग जिस समाज में रहते हैं, जो हमारी अपनी सोच होती है, जो हमारी राजनीतिक, धार्मिक, सामाजिक मान्यताएं होती हैं, वो सब भी बड़ा रोल प्ले करती हैं। इसीलिए बहुत से लोग जो हैं, मतलब मेरे जैसे या हमारे साथी हमारी उम्र के, वो बहुत बार राजनीतिक आकलन में गच्चा खा जाते हैं। खासतौर से चौदह के बाद ये कई बार हुआ। तो मध्य प्रदेश के चुनाव में भी हुआ, आ, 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 जो छत्तीसगढ़ के चुनाव में हुआ कि लोगों का आकलन बड़े व्यापक स्तर के ऊपर गलत साबित हुआ, वो इसी वजह से हुआ कि हमारी, हम अपनी धारणाएं और मान्यताओं के हिसाब से चलते हैं, जबकि लोगों का मिजाज और धारणाएं और मान्यताएं बदल रही हैं। हो सकता है आपकी बात सही हो, आ, आ, कल के लोगों का असली चीज़ हो और एग्जिट पोल वाले ना कर पाए, लेकिन ये जो है ये एक बड़ा दिलचस्प, और मुझे तो आज की शाम तो मैं यही कहूँगा कि वो आ, मतलब आ, आ, जो सुलझी भी नहीं वो ऐसी वाली गुत्थी है।
तो Rasheed Kidwai जी का कहना है कि एग्जिट पोल भले ही प्रधानमंत्री के तौर पर नरेंद्र मोदी की हैट्रिक का अनुमान लगा रहे हों, लेकिन कांग्रेस पार्टी के लिए बहुत निराश होने की बात नहीं है। अगर वो सत्तर पिचहत्तर सीटें लेकर भी आती हैं तो ये एक वापसी माना जाएगा और ये एक बढ़िया बढ़ोतरी उनके वोट वोट और शीट सीटों में हो सकती है। Every cloud has a silver lining. अगर एक धारदार विपक्ष के तौर पर कांग्रेस आगे भी काम करती है तो दरवाजे खुलेंगे, राहें आसान होगी। हमारे साथ इस कार्यक्रम में शिरकत करने के लिए Rasheed Kidwai साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तमाम दर्शकों का आभार। आज के लिए नमस्कार।